News4Nation की एक पुकार, घर पर रहिए सपरिवार, स्टे होम स्टे सेफ।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ राजमोहन सिंह। बिहार सरकार की तरफ से जो ताज़ा आंकड़े जारी हुए हैं, कोरोना अपडेट आई है, 10 नए केसेस जो हैं बिहार भर में दर्ज किए गए हैं। कैमूर जिले से 5 नए कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आए हैं। साथ ही बक्सर जिले से 4, पटना से 1 शख्स जो है वो संक्रमित पाया गया है। कल पटना के डाक बंगला चौराहा पहुंच गया कोरोना और आ, पटना में एक और संक्रमित मरीज जो है उसकी पुष्टि हो रही है। आपको बता दें कि कैमूर में जिन लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है वो सभी के सभी जो है पुलिस लाइन इलाके के हैं, जिनमें 3 जो पुरुष हैं और उनकी उम्र जो है 34, 48 और 46 साल बताई जा रही है, जबकि एक महिला है जो 28 साल की, उसमें संक्रमण पाया गया है। जबकि कैमूर के ही चैनपुर इलाके में एक और शख्स है जो 42 साल का बताया जा रहा है, उसमें संक्रमण की पुष्टि हुई है। तो 5 कैमूर से आई है पॉजिटिव रिपोर्ट। वहीं बिहार के बक्सर जिले में न्यू बक्सर इलाके से 4 लोग संक्रमित पाए गए हैं। बक्सर में जो आंकड़े हैं वो भी अब लगातार बढ़ते दिखाई पड़ रहे हैं। 4 नए केसेस सामने आ रहे हैं। न्यू बक्सर इलाके से 4 लोगों में कोरोना के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें 3 पुरुष हैं, उनकी उम्र जो है 31 साल, 35 और 50 साल बताई गई है। जो स्वास्थ्य विभाग ने अपडेट जारी किया है उसमें। वहीं एक 15 साल की युवती भी कोरोना के संक्रमण की शिकार हुई है। वही बात अगर पटना जिले की करें तो यहाँ एक 35 साल के युवक में कोरोना की पुष्टि हुई है, जो सबसे बड़ा हॉटस्पॉट है खाजपुरा, वहां का रहने वाला है। खाजपुरा में जिस तरीके से कोरोना ने अपने जो जाल है उसको फैलाया है, वहां से एक और नए मरीज की पुष्टि हो रही है। तो 10 नए आंकड़े जारी हुए हैं इस वक्त और आंकड़ा जो है कुल मिला के बिहार में पहुंच गया है 238। टोटल 238 मरीज इस वक्त बिहार में पहुंच गए हैं और पिछले 3 दिनों में एक बड़ा जंप जो है वो देखने को मिल रहा है। कल की डेट में तिरपन रिकॉर्ड तोड़ तिरपन सर्वाधिक मरीज जो हैं एक दिनों के आंकड़े की अगर बात करें तो कल की डेट में 24 अप्रैल को तिरपन जो है आंकड़ा पहुंच गया। इसके पहले 23 तारीख को 27 मरीज सामने आए थे, कोरोना के नए केसेस सामने आए थे और आज जो है अब तक जो ताज़ा आंकड़े आए हैं उनमें पंद्रह नए मरीज सामने आ चुके हैं। लगातार जो है आंकड़ा बढ़ते जा रहा है और पाँच दिनों में ही 100 से ज़्यादा जो मरीज़ हैं 150 के आसपास पहुंच रहे हैं हम। पाँच दिनों के भीतर ये आंकड़े जो है लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इसलिए बेहद ज़रूरी है कि आप लॉकडाउन को एकदम ईमानदारी से उसका पालन करें, घर पर रहें, सुरक्षित रहें। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहें News4Nation के साथ। नमस्कार।